हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपकी Chemistry मेंटर रूपाली गोयल और देखिए हम आपके लिए लेके आए हैं एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक आपकी क्लास टेंथ के चैप्टर से carbon and it's compounds. तो देखिए आज का हमारा टॉपिक है how do soaps and detergents remove dirt. आपकी जो सोप्स हैं, आपके जो डिटर्जेंट्स हैं, वो Dirt को कैसे रिमूव करते हैं, तो इस चीज़ को आज सीखेंगे, आज बढ़िया से पढ़ेंगे। हाँ जी, हाँ जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। जल्दी से आ जाइए बच्चों, सब जल्दी से आ जाइए। आज का टॉपिक पढ़ेंगे कि आपकी जो सोप और डिटर्जेंट है वो Dirt कैसे रिमूव करते हैं। तो देखिए सोप और डिटर्जेंट का वर्क पढ़ने से पहले, उनकी वर्किंग पढ़ने से पहले, उनका क्लिनजिंग एक्शन पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि आपका सोप और डिटर्जेंट दिखता कैसे है। एक्चुअली ये दिखता कैसे है? भाई आप बोलोगे मैम हमें तो पता है, हम तो रोज देखते हैं। अगर आप सोप की बात करो तो ऐसा मेरा सोप दिखता है, राइट? और अगर मैं डिटर्जेंट की बात करूं, ऐसा मेरा डिटर्जेंट दिखता है। लिक्विड डिटर्जेंट ऐसे होते हैं, राइट? तो देखिए यही आपकी सोप है, यही आपका डिटर्जेंट है आपके अकॉर्डिंग। बट एक्चुअली, एक्चुअली बेटा अगर आप Chemistry में, अगर आप Chemistry में इसकी सबसे छोटी, सबसे छोटी यूनिट को अगर आप देखें, सबसे फंडामेंटल यूनिट को अगर आप देखें तो वो कैसा दिखता है? वो दिखता है कुछ ऐसा। तो ये है आपका सोप, ये है आपका डिटर्जेंट और यही आपको बताएगा कि आपके कपड़ों में से Dirt कैसे निकलेगी, ठीक है? तो देखिए ये आपका सोप है। इस सोप में, इस सोप में बेटा देखो आपके पास क्या होता है, दो पार्ट्स होते हैं। एक होता है हाइड्रोफोबिक पार्ट और एक होता है हाइड्रोफिलिक पार्ट। अब देखो हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफिलिक का क्या मतलब है? हाइड्रोफिलिक, फिलिक का मतलब क्या होता है? फिलिक का मतलब होता है लविंग, जहां पर आपको अफेक्शन हो। That means, that means ये एंड आपका क्या होगा? ये एंड आपका होगा हाइड्रो लविंग। हाइड्रो का मतलब क्या होता है? हाइड्रो का मतलब होता है वाटर। तो ये जो एंड है आपका बेटा, ये जो आपका सोप का एंड है, ये कैसा होगा? वाटर लविंग, ठीक है। और फोबिक, फोबिक का मतलब क्या होता है? जिसे हमें जैसे फोबिया हो, हमें डर हो, राइट? तो ये जो पार्ट है बेटा, ये जो पार्ट है, ये क्या होगा आपके पास? हाइड्रो फियरिंग, या आप इसको क्या बोल सकते हो? ये आपके पास वाटर फियरिंग या वाटर रिपेलिंग पार्ट होगा। मतलब अगर आप सोप, अगर आप इस सोप पार्टिकल को, इस बेसिक यूनिट को, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं सर्फेक्टेंट। अगर आप बेटा इस सर्फेक्टेंट को वाटर में ऐड करोगे तो ये जो आपका पार्ट है, ये जो आपका पार्ट है, ये तो बड़ा इजीली वाटर के साथ जाके इंटरैक्ट करेगा, बट जो ये पार्ट है ये वाटर के साथ इंटरैक्ट नहीं करेगा, ये वाटर के साथ बेटा आपका इंटरैक्ट नहीं करेगा। हाँ जी ध्रुव, अब आ रही है आपको आवाज?
हेलो हेलो, हाँ जी, तो देखिए मैं आपको क्या बता रही थी कि हाइड्रो लविंग और हाइड्रो फियरिंग पार्ट आपके कौन से होते हैं, राइट। अब देखिए जो पार्ट आपका वाटर लविंग है, मतलब जो पार्ट आपका वाटर लविंग है उसका नेचर भी तो वाटर जैसा ही होगा ना, क्योंकि Chemistry का, Chemistry का एक बेसिक सा लॉ है that like like attract like, like dissolve like, right. Chemistry में आप क्या पढ़ते हो कि आपके पास अगर पो-, पोलर मॉलिक्यूल है, वो पोलर मॉलिक्यूल को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। अगर देखो, अगर आपका वाटर पोलर है, that means ये एंड भी बेटा आपका कैसा होगा, पोलर होगा। तो ये आपके सर्फेक्टेंट का पोलर पार्ट है, और जो ये पार्ट है ये कैसा पार्ट है, ये है आपका नॉन पोलर पार्ट, ये है आपका नॉन पोलर पार्ट, ठीक है। अब देखो ये मेरा क्या है, सर्फेक्टेंट है, दिस इज योर सर्फेक्टेंट। अब बहुत सारे सर्फेक्टेंट मॉलिक्यूल्स, अब देखो एक पार्टिकल तो होता नहीं है आपके पास, अगर आप आपकी सोप का बिल्कुल इतना सा पोर्शन भी लोगे ना, उसमें एक सर्फेक्टेंट थोड़ी होगा, उसमें तो बहुत सारे सर्फेक्टेंट होंगे। और जैसे ही आप उन सर्फेक्टेंट्स को वाटर में ऐड करोगे, जैसे ही आप उसको वाटर में ऐड करोगे, होगा क्या, अब देखो जैसे मैंने इसको वाटर में ऐड कर दिया, हाँ जी, होगा क्या आपके पास, क्या होगा बेटा आपके पास, देखो यहाँ पर है वाटर। अब आपको पता है कि ये कैसा है, ये है आपके पास वाटर लविंग पार्ट। ये कौन सा पार्ट है, वाटर लविंग पार्ट। और ये कैसा है, वाटर रिपेलिंग। तो जो ये पार्ट है, जो ये पार्ट है बेटा, ये क्या करेगा, ये वाटर से दूर जाने की कोशिश करेगा। जब ये इससे दूर जाने की कोशिश करेगा तो जो ये पार्ट्स हैं, ये पार्ट्स हैं, ये साथ में गैदर होना शुरू हो जाएँगे। देखो बीच में ये गैदर होना शुरू हो गए हैं। और जो पार्ट, जो आपका सर्फेक्टेंट का पार्ट वाटर लविंग है, वो वाटर के साथ इंटरैक्ट करेगा, इसीलिए, इसीलिए वो आपके पास कहाँ पर है, देखो आउटसाइड है। जो ये यहाँ पर क्या बना रहे हैं, क्लस्टर बना रहे हैं आपके सर्फेक्टेंट मॉलिक्यूल्स, उसमें जो आउटर पार्ट है बेटा वो कैसा पार्ट है, पोलर पार्ट है। उसका रीजन सबको समझ में आया ऐसा क्यों है, क्योंकि वो जो आपका आउटर वाला पार्ट है वो वाटर के साथ इंटरैक्ट करेगा, और जो इनर पार्ट है, इनर पार्ट कैसा है, नॉन पोलर पार्ट। और आपके सर्फेक्टेंट के क्लस्टर्स को, सर्फेक्टेंट के बेटा क्लस्टर्स को क्या बोलते हैं, इनको आप क्या बोलते हो, they are known as micelles. क्या बोलते हैं आप इनको, माइसेल्स। और यही आपके पास हेल्पफुल होते हैं आपके सर्फ, आपके क्लोथ में से Dirt रिमूव करने के लिए। हेलो निकी, हेलो आदित्य, हेलो रवीना, हेलो ध्रुव, हाँ जी समझ आ रहा है सबको बढ़िया से? हाँ जी बच्चों, तो देखिए आपके पास ये आपके माइसेल्स हैं, ये भी आपका माइसेल है। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे ना, ये आपके पास बड़ा स्ट्रॉन्ग सा माइसेल है। इसके देखो अंदर वाली साइड पोलर पार्ट्स हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या है, ये जो पार्ट्स हैं ये आपके वाटर रिपेलिंग पार्ट्स हैं, और बाहर फिर से आपके पास क्या है, बाहर बेटा फिर से आपके पास क्या है, वाटर लविंग पार्ट्स। ये थ्री डी माइसेल है, राइट। देखो ये आपके पास थ्री डी माइसेल्स हैं और इस माइसेल को बोलते हैं बायर लेयर माइसेल। इसमें आपके पास क्या है, अगर आप ध्यान से देखोगे अंदर आपके पास सारे वाटर रिपेलिंग पार्ट्स और बाहर वाली साइड क्या है, water loving parts, right, water loving part. Surfactant बेटा, सर्फेक्टेंट क्या होता है आदित्य? सर्फेक्टेंट मैंने अभी आपको बताया, जो आपकी ये सोप है ना, देखो ये जो हमारी सोप है, ये जो आपकी सोप है, आपका डिटर्जेंट है, इसकी जो सबसे बेसिक यूनिट होती है उसको आप क्या बोलते हैं, सर्फेक्टेंट बोलते हैं। दिस इज बेसिकली बेटा योर सर्फेक्टेंट। हाँ जी, ठीक है ना। तो देखिए हम क्या पढ़ रहे थे, आपके माइसेल्स कैसे दिखते हैं। मैंने ये बताया आपको, जो आपके सर्फेक्टेंट का क्लस्टर है, बेसिकली जो सोप का आपका आप बोल सकते हैं केमिकल नेम है, वो क्या है, माइसेल है। इस तरह से आपके पास और भी बहुत तरह के माइसेल्स होते हैं, ठीक है। ये आपके पास उनकी थ्री डी रिप्रेजेंटेशन है कि आपका माइसेल आपके पास कैसे दिखेगा। हाँ जी, तो देखो अब तो ऐसे लग रहा है ना कि यार ये तो धोखा हो गया, पीछे से वो च-, चल रहा है गाना, washing powder Nirma, washing powder Nirma, right. But actually देखो ये चीज़ कितनी इंटरेस्टिंग है, मतलब साइंस हर चीज़ को कितना इंटरेस्टिंग बनाती है। आपका, आपका जो क्लोथ है, आप सोच भी नहीं सकते कि उसमें Dirt जो है, मतलब अगर आप उसका मैकेनिज्म सोचना चाहो, अगर आप उसका बेसिक, अ, आप बोल सकते हो बेसिक फंडा जानना चाहो कि Dirt आपके कपड़े से रिमूव कैसे होती है, तो आप नहीं समझा सकते। लेकिन यूजिंग साइंस आप इसको बड़ा ईजिली, बड़ा ईजिली एक्सप्लेन कर सकते हो कि सोप और डिटर्जेंट को लेकर आप Dirt को कैसे रिमूव कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए हम देखते हैं कि आपका सोप और डिटर्जेंट एक्चुअली वर्क कैसे करता है, ठीक है, कैसे वर्क करता है। देखो सबसे पहले मेरे पास क्या है, ग्रीन कलर का कपड़ा है और उसके ऊपर एक ग्रीस, एक ग्रीस क्या है उसके ऊपर जमा हुआ है, ग्रीस ऑयल बेसिकली, ठीक है, ग्रीस ऑयल बेसिकली। यही आपके पास क्या होते हैं, आपके Dirt का, आपके कपड़े के ऊपर आप बोल सकते हो स्टेन का कॉज होते हैं, राइट। इन्हीं की वजह से Dirt आपके कपड़े के साथ क्या हो जाती है, स्टिक हो जाती है। तो इसको आप कैसे रिमूव करेंगे? हाइड्रोफोबिक का मतलब बेटा होता है, फोबिक का मतलब क्या होता है आपके पास, जिससे आपको डर लगे। हाइड्रो का मतलब होता है वाटर। तो आपके सर्फेक्टेंट का बेटा, आपके सर्फेक्टेंट का जो हाइड्रो, जो आपका ये वाला पार्ट है, देखो अभी बताया था मैंने आपको, जो आपके पास ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट क्या है, हाइड्रोफोबिक पार्ट। कैसा पार्ट है बेटा ये आपका, हाइड्रोफोबिक पार्ट। तो हाँ जी, हम पढ़ रहे थे आपके, आपके वर्किंग के बारे में, सोप और डिटर्जेंट की वर्किंग के बारे में। तो ये मेरा देखो क्लोथ है, क्लोथ के ऊपर क्या है, ग्रीस है, राइट। अब होगा क्या, आपने इसमें डिटर्जेंट ऐड कर दिया। अब डिटर्जेंट जो है, अब जो मेरा डिटर्जेंट है, जो मेरा सर्फेक्टेंट है, जो मेरा सबसे छोटा यूनिट है, उसमें मेरे पास एक है हाइड्रो, एक है बेटा हाइड्रोफिलिक पार्ट और एक है मेरा हाइड्रोफोबिक पार्ट, राइट। अब देखो जिसको वाटर पसंद नहीं है, जिसको वाटर पसंद नहीं है उसको ऑयल पसंद होता है। ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है? क्योंकि जनरली जो वाटर रिपेलिंग, जो वाटर रिपेलिंग पार्ट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, नॉन पोलर। और आपका ऑयल भी कैसा होता है, ऑयल भी बेटा कैसा होता है, नॉन पोलर। तो आपका जो ये हाइड्रोफोबिक पार्ट है, जो आपका ये हाइड्रोफोबिक पार्ट है, ये किसके पास जाएगा, ये किसके पास जाएगा, ये जाएगा ग्रीस के पास इंटरैक्ट करने, क्योंकि ग्रीस भी बेटा आपका कैसा है, नॉन पोलर, राइट। ये जो बाहर वाले पार्ट्स हैं, ये जो बाहर वाले आपके गोल गोल पार्ट्स हैं, ये क्या है आपके पोलर पार्ट्स हैं। ये किसके साथ इंटरैक्ट करेंगे, वाटर के साथ। जो आपका बाहर यहाँ पर वाटर प्रेजेंट होगा, राइट, यहाँ पर जो आपका वाटर प्रेजेंट होगा उसके साथ ही इंटरैक्ट करेंगे। अब देखो होगा क्या, आपके पास बहुत सारे सर्फेक्टेंट मॉलिक्यूल्स, बहुत सारे सर्फेक्टेंट मॉलिक्यूल्स आपकी ग्रीस में आकर इंसर्ट हो जाएंगे। जो आपके पास हाइड्रोफोबिक पार्ट है, जिसको ऑयल बहुत पसंद है, जो ऑयल लविंग है, जो ग्रीस लविंग है, वो ग्रीस के साथ इंटरैक्ट करेंगे, राइट। एक टाइम के ऊपर आकर यहाँ पर आपके सर्फेक्टेंट मॉलिक्यूल्स इतने ज़्यादा हो जाएंगे कि वो ग्रीस को आपके कपड़े में से क्या कर लेंगे, पुल कर लेंगे, आपकी ग्रीस को आपके कपड़े में से पुल कर लेंगे और इस तरह से आपके क्लोथ में से आपकी ग्रीस को रिमूव कर देंगे। सो इस तरह से आपका देखो, आपकी सोप ने, आपके डिटर्जेंट ने काम किया और आपके क्लोथ में से ग्रीस को क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। समझ में आया? हाँ जी बेटा, ग्रीस भी आपके पास बिल्कुल ऑयल जैसा ही होता है, जो आपका ग्रीस है वो भी ऑयल जैसा ही होता है। हाँ जी, तो देखिए फिर से देखते हैं एक बार। ये मेरा कपड़ा है, देखो ये मेरा फैब्रिक है, इसके ऊपर Dirt लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है बेटा? Dirt लगा हुआ है। होगा क्या, जो मेरे सोप मॉलिक्यूल्स हैं इसके पास आएंगे, जो ये पार्ट है, जो ये पार्ट है, जो आपके पास ऑयल लविंग पार्ट है, जो आपके पास ग्रीस लविंग पार्ट है, ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, आपके Dirt, आपकी Dirt में, आपकी Dirt में जाकर इस तरह से इंसर्ट हो जाएगा, इस तरह से बेटा इंसर्ट हो जाएगा, राइट। और जब आपके पास बहुत सारे सर्फेक्टेंट मॉलिक्यूल्स उस Dirt को क्या कर लेंगे, ऑक्यूपाई कर लेंगे, तो उसको वो कपड़े में से पुल कर लेगा, आपके फैब्रिक में से पुल कर लेगा और इस तरह से आपका क्लोथ क्या हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा, राइट। सिंपल। हाँ जी, ग्रीस में भी बेटा यही होता है, ऑयल होता है, जैसे आपके पास ऑयल फॉर्म होता है वैसे ही आपके पास ग्रीस फॉर्म होता है। हाँ जी, ये जर्नल कॉन्सेप्ट है बेटा, ये आपके पास सारे फैब्रिक्स के लिए एप्लीकेबल होता है। हाँ जी, अब देखो आपका जो डिटर्जेंट है ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ आपके पास आपकी Dirt को रिमूव करता है। आजकल के जो डिटर्जेंट्स हैं उनमें बहुत कुछ प्रेजेंट होता है। देखो अगर मैं बात करूं यहाँ पर एंजाइम, सबसे पहले मैं बात करूं इसमें प्रेजेंट होते हैं एंजाइम्स। एंजाइम्स क्या करते हैं, आपके कपड़े में अगर कोई फूड स्टेन है बेटा, कोई भी फूड स्टेन है उसको रिमूव करने में हेल्प करते हैं। और, और इसमें क्या होता है, परफ्यूम्स। मोस्टली जितने भी आप डिटर्जेंट यूज़ करते हो ना उसमें से बड़ी अच्छी खुशबू आती है, आती है ना, बहुत अच्छी स्मेल आती है। उसका रीज़न क्या है, आपके डिटर्जेंट्स में परफ्यूम ऐड किए जाते हैं। और, और इसमें क्या होता है, ब्लीच होता है। ब्लीच इसमें क्यों ऐड किया जाता है, ब्लीच ऐड किया जाता है सो that आपके जो कलर्ड स्टेन्स हैं आपके कपड़ों के ऊपर आप उसको रिमूव कर सके। और इसमें क्या होता है, वाटर सॉफ्टनर होता है। देखो दो तरह के वाटर होते हैं, आपको पता है, एक हार्ड वाटर होता है, एक सॉफ्ट वाटर होता है। हार्ड वाटर जो है वो आपकी हेल्थ के लिए, आपके कपड़ों के लिए, आपके हेयर्स के लिए बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। डिटर्जेंट्स जो हैं वो हेल्प करते हैं वाटर को सॉफ्ट करने में सो that आपके पास आपके जो कपड़े हैं वो ख़राब ना हो, मतलब उनका जो लाइफ, जो उनका आप बोल सकते हैं लाइफ है वो थोड़ा बढ़ जाए। और इसमें क्या होता है, जो मेन, मेन हम बात कर रहे हैं डिटर्जेंट की, डिटर्जेंट बेसिकली क्या करता है, आपके कपड़ों में से Dirt को रिमूव करता है। और इसमें ऑप्टिकल ब्राइटनर्स भी होते हैं, ऑप्टिकल ब्राइटनर्स भी होते हैं जो के, जो आपके पास क्या करते हैं, आपके कपड़ों को, आपके कपड़ों को और ज़्यादा वाइट बनाते हैं। तो ये आपका बेसिकली आपका क्लिनजिंग एक्शन था आपके सोप और डिटर्जेंट का। देखिए बेटा, आपके लिए यहाँ पर एक छोटा सा क्विज है, तो जल्दी से इसके आंसर्स दीजिए। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, position of non polar and polar part in micelle. Micelle आपको याद है ना, जो मैंने बताया था सर्फेक्टेंट मॉलिक्यूल्स कंबाइन करके बनाते हैं। आपको बताना है कि दोनों का जो आपके पास पोजीशन है वो क्या है। जल्दी से, पोलर बाहर है या नॉन पोलर बाहर है, जल्दी से बताइए बेटा। ए बी सी डी, कौन सा आंसर आएगा आपका? हाँ जी, ए बी सी डी।
हाँ जी, हाँ जी निकी, ब्लीच जो होती है बेटा आपके पास ब्लीच यूज की जाती है सो that आपके पास जो कलर्ड स्टेन्स हैं कलर को रिमूव करने के लिए ब्लीच यूज की जाती है। हाँ जी, तो आंसर दीजिए, नॉन पोलर और पोलर पार्ट की पोजीशन आपके माइसेल में कैसी होगी? पोलर पार्ट आउटर सरफेस पर होगा या नॉन पोलर पार्ट होगा? हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a micelle form during the cleansing action of soap is. आपके पास जो माइसेल फॉर्म होता है ये बेसिकली है क्या, क्या है ये बताइए मुझे आप। क्लिनजिंग एक्शन ऑफ सोप के विद रिस्पेक्ट टू उस टाइम पर आपके पास जो माइसेल फॉर्म होता है वो बेटा क्या है बताइए मुझे जल्दी से। ए बी सी डी, क्या आंसर आएगा आपका? हाँ जी, जल्दी से ए बी सी डी, क्या आंसर आएगा बेटा आपका? हाँ जी, आपका माइसेल क्या होता है? एग्रीगेटेड पार्टिकल्स है, डिस्क्रीट पार्टिकल्स है। ओके, नेक्स्ट है बेटा आपका क्वेश्चन है, देखिए दो आपके पास स्टेटमेंट्स है। पहला स्टेटमेंट है कि जो सोप है वो एज अ इमल्सिफायर यूज होता है, ठीक है, और रीजन है कि आपके पास आपका जो सोप है उसमें हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक पार्ट्स दोनों प्रेजेंट होते हैं। हाँ जी, इमल्सिफायर्स होते हैं जो आपके पास ऑयल और वाटर को क्या कर सके, मिक्स कर सके। हाँ जी, basically liquid in liquid solution को स्टेबल करने के लिए इमल्सिफायर्स यूज किए जाते हैं। तो ध्यान से सोचिए, क्या आपके पास जो सोप है वो इमल्सिफायर होगा? क्या वो ऑयल और वाटर के साथ, दोनों के साथ इंटरैक्ट कर सकता है? हाँ जी, जल्दी से बताइए। Good evening Sakshi, hello Piyush, हाँ जी, thank you Parmar, hello Piyush, hello Samrat. हाँ जी, चलो वन बाय वन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका नॉन पोलर और पोलर पार्ट का पोजीशन। तो अभी मैंने आपको बताया पोलर पार्ट कौन सा है, हाइड्रोफिलिक, जो वाटर के साथ इंटरैक्ट करेगा तो वो हमेशा क्या रहेगा, आउटर सरफेस के ऊपर, और जो नॉन पोलर है वो कहाँ रहेगा, इनर सरफेस के ऊपर। तो आपका करेक्ट आंसर बेटा कौन सा आएगा, ए, राइट। हाँ जी, नेक्स्ट है आपके पास माइसेल जो है क्लिनजिंग एक्शन ऑफ सोप के विद रिस्पेक्ट टू उस टाइम के ऊपर जो फॉर्म होगा वो कैसा होगा। पहली बात तो डिस्क्रीट तो वो होता ही नहीं है, वो आपके पास क्या होता है, एग्रीगेटेड फॉर्म होता है। मतलब क्या होता है उसमें आपके सर्फेक्टेंट्स, बहुत सारे सर्फेक्टेंट्स क्लस्टर बना लेते हैं, राइट। अब देखिए उसमें होता क्या है, क्या उसमें सोप और Dirt होता है या उसमें डस्ट और वाटर होता है? उसमें क्या होता है, सोप तो होगा ही होगा ना, साथ में क्या होगा फिर, Dirt होगा। Dirt को लेके जाता है वो, अभी बनाया था ना ऐसे ऐसे करके, इसमें आपके पास इस तरह से क्या होते हैं? आपके माइसेल्स होते हैं, राइट। ये आपकी क्या है? ये Dirt है आपकी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? सोप आपके पास क्या इमल्सिफायर होगा? हाँ जी बिल्कुल आपका सोप इमल्सिफायर होगा। क्यों होगा ये आपके पास? क्योंकि ये ऑयल और वाटर दोनों के साथ इंटरैक्ट कर सकता है, राइट। और रीजन भी बिल्कुल सही दिया है कि उसमें हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक पार्ट दोनों प्रेजेंट है। अगर दोनों प्रेजेंट है that means वो ऑयल और वाटर दोनों के साथ इंटरैक्ट करेगा एंड हेंस आपके पास आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? ए होगा। तो देखिए अगर आपको मज़ा आया यहाँ पर, अगर आपको मज़ा आया बेटा यहाँ पर, तो Doubtnut आपके लिए लेके आ रहा है क्लास टेंथ का इंग्लिश मीडियम में वीआईपी कोर्स। इस कोर्स में बेटा आपको क्या-क्या मिलेगा? इस कोर्स में आपको मिलेंगी लाइव क्लासेस। अगर आपकी कोई क्लास यहाँ पर मिस होती है तो साथ में आपको मिलेंगी सारी रिकॉर्डेड क्लासेस। क्लासेस के साथ बेटा आपको मिलेगा क्विज, आपको मिलेगा होमवर्क और साथ में आपको मिलेंगे सारे रेगुलर टेस्ट। और जिस भी कोर्स के लिए आप इनरोल करेंगे उसमें जो भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए होगा वो भी आपको इसी ऐप के ऊपर मिल जाएगा। और देखिए ये जो कोर्स है ये आपके लिए बेस्ट क्यों है, क्यों लेना चाहिए आपको ये कोर्स? क्योंकि बेटा यहाँ पर है आपके पास आपके बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स, हर सब्जेक्ट के आपके पास एक्सपर्टीज़ है यहाँ पर। इन सब टीचर्स को बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है गाइड करने का, पढ़ाने का। तो आप भी इस कोर्स में इनरोल कीजिए और इनसे पढ़िए और अच्छा अच्छा स्कोर कीजिए, राइट। और देखिए यहाँ पर जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट्स थे जिन्होंने इस कोर्स में इनरोल किया, उन्होंने बहुत अच्छा बेटा यहाँ पर स्कोर किया। 90 प्लस, 90 प्लस उन्होंने स्कोर किए हैं। बहुत सारे बच्चों ने 80 प्लस भी स्कोर किए हैं। अब देखिए अगर आपको कोई और doubt है, लेट्स से आपको कोई भी doubt है किसी टॉपिक में और आप उसको क्लियर करना चाहते हैं, तो आप कैसे कर सकते हैं? ऐप खोलिए, आपका जो doubt है उसकी फ़ोटो क्लिक कीजिए और ऐप के ऊपर अपलोड कर दीजिए। वहाँ पर आपको आपके doubt का आंसर मिल जाएगा। doubt का आंसर नहीं मिलेगा तो उससे मिलता जुलता क्वेश्चन आपको वहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा, ठीक है। और मैंने आपको ये तो बता ही दिया कि आपको गृह कार्य मिलेगा, आपको होमवर्क मिलेगा। और देखिए आप क्या कर सकते हैं, आपके जितने भी doubts हैं, लेट्स से आपने doubt डाला, वहाँ पर सॉल्यूशन आया, अब आपको वहाँ पर कोई और doubt है उसी क्वेश्चन में, तो आप वहाँ पर कमेंट कर कर पूछ सकते हैं कि मेरा ये doubt है, और वहाँ पर आपके जो एडुकेटर्स हैं वो उसी टाइम पर आपके doubt को वहाँ पर सॉल्व करेंगे। और भी अगर आपको कोई doubt है इस कोर्स के रिगार्डिंग तो आप इस नंबर के ऊपर बेटा कॉल कर सकते हैं, that is zero one two four seven one five eight two five zero. और जो भी आपके पास आपकी क्वेरीज है यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगी। तो जल्दी से मुझे बताइए बेटा, क्या आप class tenth board VIP course को ज्वाइन करना चाहेंगे? हाँ जी बेटा, जल्दी से बताइए, क्या आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहेंगे? हाँ जी स्टूडेंट्स बताइए।
Thank you students, thank you so much. I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा।